नमस्ते दोस्तों, आपके अपने चैनल Ritu Kaushik Jockey में एक बार फिर से आप सबका स्वागत है। हमेशा अच्छे लोगों के साथ ही बुरा क्यों होता है, ये बात आपने भी न जाने कितनी बार कही होगी और दूसरों से सुनी भी होगी। कहने का मतलब यह है कि अगर आप शेर को नहीं छेड़ते हो या उसको परेशान नहीं करते हो तो इसका मतलब यह नहीं है कि शेर भी आपको नहीं खाएगा, शेर तो आपको खाएगा ही। तो फिर क्या यह संसार हमेशा से इसी तरह चलता आया है? शायद हाँ। इन्हीं बातों से जुड़ी एक दिलचस्प कहानी मैं आपको सुनाती हूँ। एक बार किसी जंगल में एक लड़का नदी के किनारे पर घूम रहा था। तभी उसे किसी के जोर-जोर से रोने की आवाज़ सुनाई दी। उसने पास जाकर देखा कि एक मगरमच्छ जाल में उलझा हुआ है और अपनी मदद के लिए दूसरों को आवाज़ लगा रहा है। वह लड़का उसकी मदद करना चाहता था, लेकिन उसे डर भी लग रहा था कि जाल से बाहर निकलने पर कहीं मगरमच्छ उसे खा ना ले। मगरमच्छ ने लड़के से कहा, मेरी मदद करो, मुझे बचा लो, मुझे इस जाल से आज़ाद कर दो। लड़के ने कहा, अगर मैं तुम्हारी मदद करता हूँ तो तुम आज़ाद होते ही मुझे खा लोगे। यह सुनकर मगरमच्छ ने रोते हुए कहा, मैं उस व्यक्ति को कैसे खा सकता हूँ जिसने मेरी जान बचाई हो। इस जंगल में बहुत से ऐसे जीव जंतु हैं जिन्हें मैं खा सकता हूँ। तुम मेरा विश्वास करो, मैं तुम्हें कोई हानि नहीं पहुँचाऊंगा और हमेशा तुम्हारा एहसानमंद रहूँगा। लड़के को मगरमच्छ पर दया आ गई और उसने जाल काटना शुरू कर दिया। जैसे ही मगरमच्छ का सिर जाल से बाहर आया तो उसने लड़के के पैर को अपने दांतों में दबा लिया। मगरमच्छ ने कहा, मैं बहुत दिनों से भूखा हूँ, तुम मेरे लिए एक अच्छा शिकार हो। लड़के ने घबरा कर कहा, यह क्या बकवास है, लानत है तुम पर, मेरी भलाई का अच्छा सिला दे रहे हो तुम। मगरमच्छ ने कहा, इसमें मैं क्या कर सकता हूँ, यह दुनिया का दस्तूर है। लड़के ने रोते हुए कहा, यह तो पूरी तरह गलत है, यह अन्याय है। मगरमच्छ ने कहा, गलत से क्या मतलब है तुम्हारा? किसी से भी पूछ लो, वे तुम्हें बताएंगे कि यह संसार कैसे चलता है। अगर वे मुझे गलत साबित कर देंगे तो मैं तुम्हें छोड़ दूंगा। लड़के ने पास के पेड़ पर एक चिड़िया को देखा और उससे पूछा, क्या तुम्हें लगता है कि मगरमच्छ की हरकतें सही हैं? क्या यही दुनिया का तरीका है, अन्याय से भरा हुआ? वह चिड़िया पूरी घटना को देख रही थी। उसने तुरंत जवाब दिया कि मगरमच्छ सही है। चिड़िया ने बताया कि कैसे उसने बहुत मेहनत से एक घोंसला बनाया और उस घोंसले में अपने अंडे दिए और फिर एक दिन एक सांप ने आकर उसके सारे अंडे खा लिए और उसकी सारी मेहनत बेकार चली गई।
चिड़िया ने कहा कि इसमें कोई शक नहीं है कि यह दुनिया एक सही जगह नहीं है। इतना कहकर वह उड़ गई। मगरमच्छ ने कहा, सुना तुमने? यह कहकर मगरमच्छ ने लड़के के पैर पर अपनी पकड़ और मजबूत कर दी। लड़के ने कहा, रुको, अभी किसी और से पूछते हैं। तभी लड़के ने पास ही एक गधे को चरते देखा और उससे भी वही प्रश्न किया। बदकिस्मती से लड़के ने भी वही उत्तर दिया जो चिड़िया ने दिया था। गधे ने कहा, मगरमच्छ सही है। जब मैं छोटा था तो मेरे मालिक ने मेरी पीठ पर बोझ लाद दिया और मुझसे बहुत ज़्यादा काम लिया। मैंने उसकी इतने सालों तक ईमानदारी से सेवा की। अब जब मैं बूढ़ा और कमज़ोर हो गया तो उसने मुझे यह कहते हुए जंगल में छोड़ दिया कि वह मुझे खाना नहीं दे सकता। अब कभी भी कोई भी शेर मुझे अपना शिकार बना सकता है। इसलिए मगरमच्छ सही है। इस संसार में बहुत अन्याय और असमानता है। मगरमच्छ ने गुस्से में कहा, अब बहुत हो गया तुम्हारा, मुझे भूख लगी है, तुम ईश्वर से अपनी आखिरी प्रार्थना कर लो। तब लड़के ने कहा, मुझे एक आखिरी मौका दे दो, मुझे उस खरगोश से भी यही सवाल पूछने दो। तब मगरमच्छ ने कहा, तुमने मुझे बचाया है, इसलिए मैं तुम्हें एक आखिरी मौका देता हूँ। इस बार सवाल पूछने पर खरगोश का जवाब चिड़िया और गधे से पूरी तरह से अलग था। खरगोश ने कहा, यह पूरी तरह बकवास है, ऐसा बिल्कुल नहीं है, यह दुनिया बिल्कुल अपनी सही जगह पर है। यह सुनकर मगरमच्छ ने कहा, मूर्ख खरगोश, यह क्या बकवास कर रहे हो तुम? तुम्हें लगता है कि यह दुनिया एक अच्छी जगह है? मुझे देखो, मैं बिना किसी गलती के इस जाल में फंस गया था। खरगोश ने कहा, ऐसा लग रहा है जैसे कोई मुंह में पान रखकर बातें कर रहा हो। तुम साफ-साफ और जोर से बोलो, मुझे तुम्हारी बातें समझ नहीं आ रही हैं। मगरमच्छ ने कहा, मैं तुम्हारी चालाकी समझ रहा हूँ। मैं जोर से बोलने के लिए अपना मुंह खोलूंगा और लड़का बच जाएगा। फिर खरगोश ने कहा, तुम मूर्ख हो क्या? क्या तुम भूल गए कि तुम्हारी पूंछ कितनी मजबूत है? यदि वह भागने की कोशिश करेगा तो वह मर जाएगा। तुम इस जंगल के सबसे ताकतवर जानवर हो। मगरमच्छ अपनी झूठी तारीफ से खुश हो गया और बातें जारी रखने के लिए उसने अपना मुंह खोल दिया। खरगोश एकदम से चिल्लाया, भागो लड़के भागो, दूर भाग जाओ। और लड़का आजाद होते ही पूरी ताकत लगाकर वहां से भाग गया। मगरमच्छ ने खरगोश से कहा, तुम धोखेबाज हो, तुमने मुझसे मेरा खाना छीन लिया, यह बहुत गलत किया तुमने। तब खरगोश ने कहा, सही और गलत की बात तुम ना ही करो तो अच्छा होगा।
लड़का अपने गांव पहुंचा और सभी आदमियों को इकट्ठा कर लिया जो अपने भाले और तलवार लेकर आए और मगरमच्छ को मार डाला। उनका एक पालतू कुत्ता था जो उनके साथ आया था। कुत्ते ने खरगोश को देखा और उसके पीछे भागा। तभी लड़का चिल्लाया और अपने कुत्ते को पकड़ने की कोशिश की। लड़का बार बार बोल रहा था कि इस खरगोश ने मेरी जान बचाई है, उस पर हमला मत करो। लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी। कुत्ते ने खरगोश की कोमल गर्दन में अपने नुकीले दांत घुसा दिए थे। खरगोश अब पंखों की बेजान गेंद से ज़्यादा कुछ भी नहीं था। लड़के ने सोचा, शायद मगरमच्छ सही था, दुनिया अनहोनी और अनिश्चितता से भरी हुई है, यही जीवन है। आप कितने आध्यात्मिक या अच्छे हैं, इसका इस बात से कोई संबंध नहीं कि आपको कितना कष्ट सहना होगा। किसी के आध्यात्मिक विकास का मतलब यह नहीं है कि वह प्रकृति के नियमों के दायरे से बाहर है। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि कोई लड़का है, मगरमच्छ है, गधा है या खरगोश। जीवन की कोई गारंटी नहीं है। और शायद यही बात हमारे जीवन को साहसिक बनाती है कि जीवन में कुछ भी निश्चित नहीं। अच्छा या महान होना आपको शारीरिक या मानसिक रोगों से बचा नहीं सकता है। अच्छा होने का मतलब यह नहीं है कि आप सड़क दुर्घटना का शिकार नहीं हो सकते। आपके अच्छा होने से आपके शेयर के कीमतों पर कोई असर नहीं पड़ेगा। केवल अच्छा होने से आप किसी प्रतियोगी परीक्षा में सफल नहीं हो सकते। आप बहुत अच्छे इंसान हैं और आप किसी से बहुत प्यार करते हैं, उसके प्रति वफादार हैं, तो इसकी भी कोई गारंटी नहीं कि आपका साथी आपको धोखा नहीं दे सकता। अब सवाल तो यही उठता है कि क्या हमें बुरा होना चाहिए? जी नहीं, हमें बिल्कुल बुरा नहीं होना चाहिए। हमारी अच्छाई हमें चुनौतियों और कठिनाइयों का सामना करने की ताकत देती है। हमारी समस्याएं हमें परखती है और उससे हमारा एक नज़रिया निर्धारित होता है। बेशक हमारी अच्छाई हमें जीवन के कष्टों से नहीं बचा सकती, परंतु हमारा नज़रिया हमें उस दुख की हालत में भी हिम्मत प्रदान कर सकता है। एक सही नज़रिए के कारण आप दुख के हालातों में भी दुख का अनुभव नहीं करेंगे। आपको परेशान करने की कोशिश अवश्य की जा सकती है, परंतु कोई आपको कुचल नहीं पाएगा। अच्छाई एक प्रार्थना है, ध्यान है, तप है। अच्छाई ही साक्षात ईश्वर है, इसलिए हर परिस्थिति में अच्छे बने रहना ही सही है। राधे राधे।